तेरा मेरा ये रिश्ता है, अब तो जीवन भर का सवाल, फिर भी है हम एक दूजे के दिल से दूर, दिल के पास, दिल से दूर, दिल के पास, दिल से दूर, दिल के पास।
पीयू मैम, मैम।
अरे मनदीप, कैसे हो बेटा?
नमस्ते काका, मैं अच्छा हूँ। मैम है?
हाँ तुम बैठो बेटा, लो वो खुद ही आ गए।
हाय मनदीप, हम तुम्हारा इंतजार कर रहे थे।
हाय मैम, ये कुछ पेपर्स हैं, इन पे साइन चाहिए थे आपके।
Hi Pihu dear, ready चले?
Hi Sunny.
Hi Sunny.
हाय मनदीप। अरे हाँ, याद रखना कल जीके वालिया के यहाँ प्रेजेंटेशन है।
ओके, एक मिनट। हेलो
मनदीप से बात करनी है।
जी, मैं बोल रहा हूँ।
मुन्ना बादशाह तुमसे मिलना चाहते हैं।
मुन्ना बादशाह। ये मुन्ना बादशाह कौन है?
वो भी तुमको नहीं जानते हैं, पर किसी खास काम से मिलना चाहते हैं। कब मिल रहे हो?
ठीक है, आप अपना नंबर दे दीजिए, मैं आपको फोन करके आ जाऊंगा।
नंबर तुम्हारे मोबाइल पर आ गया है, उसी पर फोन करना। और सुन, जरा जल्दी।
ठीक है।
मनदीप, ये मुन्ना बादशाह कौन है?
और हाँ, ऐसे नाम तो अंडरवर्ल्ड वालों के होते हैं, ये तुम्हें क्यों बुला रहा है?
अब ये तो जाकर ही पता चलेगा ना। और इस बात से तो मैं भी हैरान हूं कि उसे मुझसे क्या काम पड़ सकता है।
ठीक है, उससे मिलने के बाद हमें जरूर बताना कि उसने तुम्हें क्यों बुलाया।
जी जरूर, मैं मैं चलता हूँ।
ओके।
सनी, ये क्या कहानी है? किट्टू मुन्ना के घर पर है, तारा ये बात जानती है। मुन्ना बादशाह मनदीप को अपने घर बुला रहा है। क्या?
पीहू, ये तो मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ।
सनी, मनदीप मुन्ना के घर पर जाता है और वहां किट्टू को देख लेता है, तो सोचो क्या होगा।
पीहू, कहीं तारा और मुन्ना मिलकर हमसे कोई खेल तो नहीं खेल रहे हैं? या कहीं तारा ये तो नहीं सोच रही कि हमें किट्टू के बारे में कुछ भी नहीं पता है और वो मुन्ना के साथ मिलकर किट्टू को खत्म कर दे और बाद में मुन्ना बादशाह के साथ मिलकर शांति निवास में भी सेंध लगाकर भाग जाएं।
कुछ भी हो सकता है सनी, कुछ करना पड़ेगा।
सोचते हैं, कुछ तो करना ही होगा।
क्या हो रहा है तारा?
कुछ नहीं, बोर हो रही हूँ।
बॉस, मनदीप से बात हो गई थी, वो एक दो दिन में फोन करके आ जाएगा।
एक दो दिन नहीं, मैं कल पैसे ले आऊंगा, तू उसे कल ही बुला ले।
Okay boss.
और ठीक से पता किया था, ये वही मनदीप है ना जो पीपी कंस्ट्रक्शंस में काम करता है?
ओ बॉस, मैंने तो पूछा ही नहीं।
मुन्ना, ये मनदीप पीपी कंस्ट्रक्शन में काम करता है क्या?
अब तुझे ये भी जाना पहचाना लगेगा।
तुम इसे मजाक समझते हो, पर यह हकीकत है। मुझे ये मनदीप, सागर, पीपी कंस्ट्रक्शन, ये सब सब के सब जाने पहचाने लगते हैं।
हैरानी की बात है तारा, मैं, गोटिया, बाज, तेरा बाप, इन सबको तो भूल चुकी है, और जिससे तेरा दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है वो तुझे जाना पहचाना लगने लगा। गोटिया
जी,
ये कैसी याददाश्त गई है इसकी, जो अपनों को तो ये भूल चुकी है, लेकिन अजनबी लोग अजनबी लोग इसे जाने पहचाने लग रहे हैं। समझ नहीं आ रहा।
पीहू,
पीयू बेटा, अरे कहाँ है सब? पीयू,
पापा
अरे my sweetheart, तुम कैसी हो?
कैसे हैं पापा? हम बिल्कुल ठीक हैं, पर हम आपसे बहुत नाराज हैं।
हम्म, अरे भाई क्यों?
आपको हमारी याद नहीं आती थी?
अरे आती थी, बहुत याद आती थी, इसीलिए तो बिटिया को फोन करता था मैं।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते बेटा, जीते रहो। अरे तुम्हें जय ने बताया ना वो कुछ दिनों के लिए यू एस जा रहे?
जी मैं जानता हूँ, डैड का फोन आया था।
अच्छा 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 अच्छा,
अच्छा अंकल मैं चलता हूँ, शाम को मिलता हूँ मैं आपसे।
ओके बेटा।
चल bye Piyu, Bye, take care.
bye.
और बताओ हमारा बटलर कहाँ है?
आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ। कर्नल साहब आपका कमरा तैयार कर रहा था।
हम्म, अब चल एक कप गर्मा गर्म कॉफी पिला दे।
आप भी कर्नल साहब जरा नहा लो, मैंने टब में पानी भर दिया है, पहले फ्रेश हो जाओ, फिर मैं आपको गर्मा गर्म कॉफी पिलाता हूं।
अबे मैं बिल्कुल फ्रेश हूं, ट्रेन से लटक कर नहीं आ रहा, हवाई जहाज से आ रहा हूं, समझा कुछ? चल कॉफी लेकर आ।
देख लिया बिटिया, जब तक कर्नल साहब घर पे नहीं थे ना, घर में बिल्कुल शांति थी, और आते ही हल्ला शुरू कर दिया आपने।
क्या पापा, आप आते ही शुरू हो गए? जाइए ना, हाथ मुंह धो लीजिए, हम आपके लिए कॉफी बनाते हैं।
हाँ
चलो बेटी, जब तुम कह रही हो तो फ्रेश हो ही जाता हूं। हाँ?
चलिए।
काका, पापा के सामने अब कोई बात नहीं होनी चाहिए।
हाँ बेटा, पर बिटिया इन सब प्रॉब्लम्स को जल्द से जल्द निपटा लो ताकि दोनों घरों में तुम्हारी इज्जत बनी रहे।
अरे सो गए क्या? अभी तक चेंज नहीं किया? लगता है बहुत थक गए हो।
हाँ बस आराम कर रहा था।
अभी तक नाराज हो? प्लीज मुझे माफ कर दो। प्रणव मैं सच कह रही हूँ, मेरा मतलब वो नहीं था। पता नहीं क्यों हमेशा जब भी मैं तुम्हें कुछ समझाना चाहती हूँ उसका मतलब गलत ही निकलता है।
ठीक है, कोई बात नहीं, बस मुझे आराम करने दो।
इसका मतलब है आपने मुझे माफ नहीं किया।
माफ कर दिया है बाबा।
मेरे दिमाग में एक बात आ रही है, चूंकि अब सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हैं तो क्यों ना हम कहीं घूमने चलें।
सोचते हैं,
इसमें सोचना क्या है? हाँ कहिए ना, मैं कब से आपके साथ समय बिताने के लिए तरस रही हूँ। चलते हैं ना कहीं, मैं बस आपकी बाहों में रहना चाहती हूँ। हम्म हाँ कहिए ना।
मैंने कहा ना सोचते हैं। अभी मुझे ज़रा आराम करने दो प्लीज़।
कमाल है, ये आदमी है या पत्थर? किसी भी तरह से इसके दिल में प्यार आता ही नहीं।
काका, ये पीहू कहाँ है? अभी तक उठी नहीं क्या?
नहीं नहीं, उठ तो कब की गई है, बस आती ही होगी।
तुमने उससे कोई बात की क्या?
नहीं, मैंने उससे कोई बात नहीं करी। और कर्नल साहब, आप भी ना बगैर भूमिका बांधे उससे एकदम सीधी बात करिएगा।
हाय पापा, हाय काका, हमारी चाय।
आए बेटा। हाँ चाय बेटा तुम्हारी तैयार है।
बस बस ज्यादा।
हाँ बेटा, हम तुमसे एक सीधी सीधी बात कर रहे हैं और उसका सीधा सीधा जवाब चाहते हैं।
जी कहिए,
हम चाहते हैं कि तुम्हारी शादी जल्दी से जल्दी हो जानी चाहिए।
क्या मतलब?
अब बेटा, हम तुम्हें घुमा फिरा कर तो कह नहीं रहे और ना ही हम तुम्हारी उल्टी सीधी कहानी सुनना चाहते हैं। साफ लफ्जों में कह रहे हैं कि तुम्हारी शादी सन्नी के साथ हो जानी चाहिए।
पापा प्लीज, आप तो जानते हैं कि हम।
हाँ या ना?
ठीक है, हमें सोचने के लिए थोड़ा वक्त दीजिए।
ठीक है, कितने दिन चाहिए तुम्हें?
प्लीज पापा, आप ये कर्नल जैसी बातें क्यों कर रहे हैं? हम आपको जल्दी बताएंगे।
पीहू, कर्नल साहब आपने तो कमाल ही कर दिया।
तुम फिक्र मत करो काका, हम पहले तो उसे बेटी समझकर प्यार से सब कुछ सह लेते थे।
क्यों, अब वो बेटी नहीं रही क्या?
नहीं, अब हम समझ गए हैं कि हम बाप भी हैं और अपने फर्ज जल्द से जल्द निभा देना चाहते हैं। भाई हमें भी अपनी बेटी की चिंता है, हैं?
You are great colonel साहब, you are great.
चाय पियो।
तेरा मेरा ये रिश्ता है अब तो जीवन भर का सवाल, फिर भी है हम एक दूजे के दिल से दूर, दिल के पास, दिल से दूर, दिल के पास।